Guys, बात अगर पार्टी की हो ना तो मतलब म्यूजिक समझ लो पार्टी में जान डाल देता है। और यहाँ पे ये जो Sony का Latest Party Speaker है, इसका तो साइज देख के आप समझ गए होंगे मतलब अंदर कितना ज्यादा धूम धड़ाका होने वाला है। This is the all new Sony X V eight hundred, मतलब बहुत ही सॉलिड Party Speaker होने वाला है। आप जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिए, आगे देखते रहिए। हम करते हैं इसी को अनबॉक्स और देखते हैं कि आखिर यहाँ पे कितना ज्यादा Bass मिलने वाला है बेबी के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। यार देखो, बड़े बड़े बॉक्स को खोलने का मजा अलग ही होता है। ये अच्छा है, मैग्नेट है। सो गाइज, Unboxing हो गई है और एक बात के लिए पहले ही चेतावनी दे देता हूं, अगर आपने बचपन में घर में कभी सिलेंडर नहीं उठाया ना तो Speaker को उठाने का सोचना ही मत, नहीं उठा पाओगे, बहुत ज़्यादा भारी है। लेकिन साथ में हमारे पास में क्या मिलता है एक बार हम वो देख लेते हैं। तो of course we have this speaker unit, इसी के साथ में what we have is एक Power कॉर्ड। मजे की बात कि ये अपनी Battery लेके आता है। This is a portable party speaker, पच्चीस घंटे तक इसके अंदर Battery लाइफ है, but this is the cable to charge the speaker. उसके बाद में what we have here is, हमारे पास में एक ऑप्टिकल केबल है जिसको आप यूज करके इसको कनेक्ट कर सकते हैं इससे अपने टीवी वगैरह के साथ में to get the best sound quality. And finally यहाँ पे कुछ reading material, warranty card, quick information वगैरह वगैरह। आप एक बार इसको पहले देखो ध्यान से और फिर मैं बताने वाला हूँ इसके सारे के सारे features. So guys, speaker is all set, pretty simple to use. और अगर मैं आपको बताता हूँ एक फिजिकल ओवरव्यू <laughs> के बारे में, जो कि डेफिनेटली बहुत ज़्यादा you know इसका साइज भी बड़ा है। मतलब अगर आपका किसी को हग करने का मन कर रहा है और मिल नहीं रहा है तो आप Speaker को अगर हग कर लोगे ना तो इंसान वाली फीलिंग आएगी, मतलब इतना बड़ा ये Speaker है पूरा। यहाँ पे हमारे पास में आपको दिख रही होंगी लाइट्स है ऊपर और नीचे। मजे की बात, Sony की ब्रांडिंग है क्लियरली यहाँ पे। And then we have this you know as a grab handle we can use. पीछे हमारे पास में एक प्रॉपर हैंडल है और हैंडल इसलिए है because speaker में नीचे टायर भी लगे हुए हैं कि आप इसको ऐसा टिल्ट करके and easily you can carry around you know places, because speaker बड़ा भारी है, उठा के लेके जाओगे तो भैया थक जाओगे। और अगर मैं इसको एक बार लिटा ही लूँ जस्ट टू शो you कि how the speaker is, ये है पूरा हिसाब। मतलब आप इसको चाहो तो ऐसा प्लेस करके भी यूज कर सकते हो, अगर आप चाहो तो इसको वर्टिकल प्लेस करके भी यूज कर सकते हो। कंस्ट्रक्शन जो है पूरा प्लास्टिक का है, सामने मेटल हमारे पास में ये you know speaker mesh है, but the build quality is definitely you know very sturdy. मतलब भाई कम से कम Speaker जो है ना ये मतलब लगता है कि पंद्रह किलो तो आसपास मिनिमम होना चाहिए, ज़्यादा भी हो सकता है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पे बटन्स एंड कंट्रोल्स की, तो टॉप में ना हमारे पास में सारे यहाँ पे बटन्स अवेलेबल हैं। मतलब ईजी Power बटन है, उसके बाद में play, pause, volume plus minus, you know सारे टच बटन्स हैं। We can in fact enable the mega bass, मतलब उसका भी हमारे पास एक ऑप्शन है अगर आपको ज़्यादा धूम धड़ाका चाहिए तो। उसके अलावा लाइट्स को आप वन टच से फॉर एग्जाम्पल ये ऑफ एंड ऑन, तो you can control the lights. Then you can choose the source कि आपको यू एस बी से गाना प्ले करना है, ऑडियो इन से प्ले करना है, ऑप्टिकल इनपुट से प्ले करना है या ब्लूटूथ से प्ले करना है। मतलब you know it's pretty easy. और अगर हम बात करें गाइज यहाँ पे कि आपको क्या Speaker uh, का कॉन्फ़िगरेशन मिलता है, तो what we have is three tweeters in the front, two tweeters पीछे की तरफ यहाँ पे ऊपर, एंड फिर हमारे पास में भैया दो बड़े बड़े वूफर्स हैं, मतलब एक सौ सत्तर एम एम ईच। और पीछे के जो ये Tweeters हैं ये आते हैं चालीस एम एम के साइज में अप्रॉक्सीमेटली, और जो सामने के तीन Tweeters हैं, दो ऊपर हैं एक नीचे है, ये आते हैं अराउंड साठ एम एम के साइज में। तो I mean depending on the configuration कि आपने इसको सीधा प्लेस किया है या हॉरिजॉन्टल प्लेस किया है, it's you know very smart enough to understand कि कैसा किस चीज़ को इनेबल करते हुए आपको आउटपुट देना है। अगर हम पोर्ट्स की बात करते हैं तो यहाँ पे हमारे पास में एक बहुत ही interesting you know complete detailed I O option available है पीछे इस फ्लैप के साथ में। और ये फ्लैप जो है ये भी एकदम अच्छी सील देता है आपको, because this speaker is I P X four rated. अगर आपने इसको वर्टिकल रखा है तो, अगर आप इसको लिटा दिया है तो I P x to की रेटिंग ये आपको देगा। यहां पे अगर हम देखेंगे क्लियरली तो हमारे पास में Power लगाने का ऑप्शन है, then we have option for audio in standard aux cable के थ्रू बेसिकली, हमारे पास में ऑप्टिकल इन का ऑप्शन है, then हमारे पास में माइक, और इनफैक्ट आप गिटार को भी इसमें इनपुट कर सकते हो, मतलब कैरियोकी वाला पूरा आपको मजा मिल जाएगा। यहीं से आप इनके गेन्स वगैरह एडजस्ट कर सकते हो, एको आपको चाहिए, गिटार आपको इनेबल करना है, you have you know some more key controls. And then यहाँ पे आपके पास में एक Battery केयर का बटन है और एक यू एस बी पोर्ट भी है अगर आपको आपके फोन को चार्ज करना है उसके लिए। और फोन को बाय the way रखने के लिए ऊपर की तरफ हमारे पास में एक स्लॉट है जहां पे if you have you know place the speaker, तो जो भी डिवाइस जिससे आप इसको कंट्रोल कर रहे हैं you can keep it you know completely on top. तो गाइज ये है Sony का party speaker and I mean भाई इसको तो आप ऐसे उठा के ना, मतलब अगर बाइसेप्स वगैरह लगानी हो तो वो भी लगा सकते हो कि the kind of options this speaker brings in, they are enormous. मतलब पच्चीस घंटे तक की Battery लाइफ अगर आपने इसको फुल चार्ज किया है तो जस्ट थिंक अबाउट कि भैया आपको कितनी कमाल Battery इसके अंदर मिलने वाली है। ब्लूटूथ फाइव पॉइंट टू को ही सपोर्ट करता है और Sony की जो म्यूजिक ऐप है उसमें you can customize, you can control multiple attributes of the speaker. At the same time जो फिएस्टेबल ऐप है उसमें अगेन लाइटिंग कैसी चाहिए, वो डीजे वाले पूरे इफेक्ट कैसे चाहिए, मतलब सारी चीजें इस Speaker में हमारे पास में हैं। मेरे पास में वैसे इसका बड़ा वाला भाई भी है Sony का, जो एक्स we nine hundred आता है भैया, वो तो एक अलग ही मॉन्स्टर है। लेकिन ये भी मुझे तो लग रहा है कि मतलब Good enough to kind of you know rock any party. आपको पूल साइड पार्टी करनी है या आपको आपके लिविंग रूम में टीवी के साथ में थोड़ा सा अच्छा एक you know experience चाहिए, या आपको कैजुअल ऐसे एक पार्टी करनी है, गाड़ी में कहीं रख के लेके जाना तो ले आ सकते हो, because you know पच्चीस घंटे की Battery है तो आपको पता है कि मतलब आराम से आपका साथ निभा देगा। तो ये है Sony का एक्स we eight hundred. अगर हम बात करते हैं प्राइस की, तो the price is sixty four thousand nine ninety rupees and has all the punch, has all the power. Sony आपको पता ही है भाई, the kind of audio you know is is able to give you. तो वो सब मज़ा आपको इस Speaker में मिल जाता है। लाइट वगैरह you can control, you can customize everything. तो या आप बताओ कि अगर ये Speaker है तो कौन सा गाना सुनने का पूरा मन करने वाला है। वैसे गाना तो मेरा मन कर रहा है बजाने का अभी, लेकिन कॉपीराइट का पंगा है भैया, तो इसको मैं अकेले में सुनने वाला हूँ। वैसे आपको ये वीडियो पसंद आया होगा I am sure, अगर आया है तो लाइक शेयर करना मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपसे मिलता हूँ सीधा नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।